Hello, good morning friend, myself Yogen Kumar Chaudhary. Today we study next lesson of the surveying, lesson two, ठीक है। और टॉपिक यहाँ पे है Chain Surveying, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इसमें हम देख लेते हैं क्या है, ठीक है। तो इसमें इंस्ट्रूमेंट्स यूज फॉर चेनिंग, ठीक है। चेनिंग के लिए हम जो इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं कौन कौन सा है, ठीक है, वो हम पढ़ेंगे, ठीक है, वन बाय वन पढ़ेंगे। और उसमें जो इंस्ट्रूमेंट है उसके जो अलग अलग टाइप है उसको भी हम पढ़ेंगे इसमें, ठीक है। तो चेनिंग में पहले तो हम चेन ही यूज करेंगे, ठीक है, मेजरमेंट करने के लिए। तो पहला हमारा हो जाता है चेनिंग, जो पहला हमारा हो जाता है वो हो जाता है चेन, ठीक है। तो चेन अभी हम डायग्राम आपको दिखाएंगे। चेन एक्चुअली कई सारे इसमें लिंक होते हैं, ठीक है। मान लीजिए कि आ, इस टाइप का यहाँ पे पकड़ने के लिए हाथ से होगा, फिर यहाँ पे एक लिंक होगा, फिर ऐसे एक लिंक होगा, ठीक है। तो दोनों तरफ पकड़ने के लिए होता है, इस टाइप का होता है, ठीक है। तो चेनिंग में तो पहला तो चेनिंग में पहला जो है वो गंटर चेन है, ठीक है। तो जो गंटर चेन है वो एक्चुअली सिक्सटी सिक्स फीट का होता है, ठीक है। और इसमें हंड्रेड लिंक होते हैं, ठीक है। जो मतलब जो चेन होता है वो कई सारे लिंक से मिलके बना होता है, ठीक है। तो हंड्रेड लिंक होते हैं और टोटल जो लेंथ होता है पूरे चेन का वो सिक्सटी सिक्स फीट होता है, ठीक है। दूसरा जो होता है रेवेन्यू चेन है जो थर्टी थ्री फीट है और इसमें केवल सिक्सटीन लिंक्स होते हैं, ठीक है। अगला होता है इंजीनियर चेन जो हंड्रेड फीट का होता है और इसमें हंड्रेड लिंक ही होते हैं, ठीक है। डी होता है मीट्रिक चेन, ठीक है, जो जनरली हम लोग यूज करते हैं वो मीट्रिक चेन होता है। ये दो टाइप का होता है, एक तीस मीटर का होता है, एक बीस मीटर का होता है। तीस मीटर का जो होता है उसमें डेढ़ सौ लिंक होते हैं और जो बीस मीटर का होता है उसमें हंड्रेड लिंक होते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, ठीक है। अगला अपना आ जाता है, ठीक है। अगला जो इंस्ट्रूमेंट होता है वो होता है एरो, ठीक है। एरो एक्चुअली क्या होता है कि जब हम चेनिंग करते हैं तो चेनिंग के एंड में जो होता है वहाँ पे उसको इंसर्ट किया जाता है ग्राउंड में, ठीक है, मार्क करने के लिए, ठीक है। फिर अगला आ जाता है, ये देखिए आप चेन आ, चेन का आप दिखा देते हैं। यहाँ पे ये देखिए पकड़ने वाला है। इसी तरह यहाँ दूसरे साइड में भी ये पूरा चेन नहीं दिखाया गया, हम कुछ पोर्शन दिखाए हैं, ठीक है। दूसरे साइड में भी सेम ऐसे ही बना होगा, ठीक है। यहाँ पे पकड़ने के लिए होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए यही लिंक है हमारा, ये सब ये लिंक है, ठीक है। और इसमें ये देखिए ये जो यहाँ मार्क करके लिखा हुआ है connecting ring of the S W G oval shape, ठीक है। एस डब्ल्यू का मतलब स्टैंडर्ड वायर गेज होता है, ठीक है। तो ये होता है। तो ये देखिए कि यहाँ पे बीच में देखिए ये रिंग लगा हुआ है, ठीक है। तो ये जो रिंग लगा होता है यहाँ पे यही रिंग है, ठीक है। तो ये जिसको हम ब्रास रिंग बोलते हैं, ये हर एक मीटर पे लगा होता है, ठीक है। एवरी वन मीटर पे ये लगा होता है, ठीक है। और उसके बाद हर पाँच मीटर पे इस तरह के टैली लगा होता है, इसको हम टैली बोलते हैं, ठीक है। ये हर पाँच मीटर पे लगा होता है। यहाँ पे देखिए एक वन माउथ है, ठीक है, वन एक कोन है, ठीक है। अगला हो जाता है हमारा, ये देखिए यहाँ पे दो कोन है, ठीक है। तो ये एक्चुअली दस मीटर पे लगाया जाता है। इसमें देखिए तीन कोन है, ठीक है। ये पंद्रह मीटर पे लगाया जाता है। ये और ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये चेनिंग हो गया। फिर अगला जो इंस्ट्रूमेंट होता है चेनिंग, वो टेप हम यूज करते हैं, ठीक है। टेप आपने देखा होगा, तो टेप भी कई टाइप के होते हैं। क्लॉथ टेप होता है, ठीक है, क्लॉथ टेप होता है, ठीक है, मेटालिक टेप होता है, मेटालिक टेप भी आप देखे होंगे, स्टील टेप होता है, ठीक है, और एक इनवार टेप होता है। तो इनवार टेप के बारे में कभी कभी पूछ लेता है। इनवार टेप एक्चुअली जो होता है निकिल और स्टील से मिलकर बना होता है, जिसमें निकिल का पोर्शन जो थर्टी सिक्स परसेंट होता है और स्टील जो सिक्सटी फोर परसेंट होता है, ठीक है। अगला आ जाता है, अगला जो इंस्ट्रूमेंट है वो है रेंजिंग रॉड, ठीक है। रेंजिंग रॉड क्या है? Ranging rod are use to marking the position of the station conspicuously and for ranging straight line, ठीक है। तो रेंजिंग रॉड एक्चुअली क्या होता है, इसमें दो पॉइंट याद रखिएगा कि ये पोजीशन ऑफ the station को मार्क करने के लिए यूज होता है, पहला पॉइंट पोजीशन ऑफ स्टेशन को मार्क करने के लिए यूज होता है। दूसरा पॉइंट ये होता है कि स्ट्रेट लाइन को रेंज करने के लिए, मतलब हमें एक स्ट्रेट लाइन में जो हमें चेनिंग करना है तो वो डायरेक्शन स्ट्रेट हो, उसको रेंज करने के लिए यूज होता है। तो रेंजिंग रॉड का दो कॉन्सेप्ट है, ठीक है। एक तो marking the position of the station, दूसरा क्या है रेंजिंग the straight line, ठीक है। ये दो पॉइंट याद रखिएगा, क्वेश्चन बन जाएंगे। अगला हो जाता है लाइन रेंजर, ठीक है। लाइन रेंजर क्या है, पांचवा जो पॉइंट है लाइन रेंजर। लाइन रेंजर का it is use for the fixing the intermediate point on the chain line, ठीक है। इंटरमीडिएट पॉइंट का मतलब ये हो गया कि जैसे कि अभी हम चेनिंग कर रहे हैं यहाँ पे इतना दूर से, ठीक है, तो हम ये पहला एंड ये है, दूसरा एंड ये, अब ये मान लीजिए इसके बीच का जो डिस्टेंस है पाँच के एम है, तो अब पाँच किलोमीटर तो सीधे दिखेगा नहीं, ठीक है। तो उसी लिए हमको स्ट्रेट लाइन में चेनिंग हो, इसलिए बीच में एक इंटरमीडिएट पॉइंट डेवलप करना पड़ता है, वो काम हम लाइन रेंजर से करते हैं, ठीक है। एग्जाम में पूछ लेता है कि इंटरमीडिएट पॉइंट हम किससे डेवलप करते हैं, लाइन रेंजर से, ठीक है। या स्ट्रेट लाइन में जो है हम रेंजिंग किससे करते हैं, तो ये आपका लाइन रेंजर हो जाएगा, ठीक है, ये आपको याद रखिएगा। अगला इंस्ट्रूमेंट हो जाता है Cross Staff, ठीक है। Cross Staff का काम क्या होता है, वो राइट एंगल में जो है use instrument use for the setting out the right angle, ठीक है। मतलब राइट एंगल अगर हमारे जिस लाइन में हम अपना चेनिंग कर रहे हैं, ठीक है, उससे राइट एंगल में हमें कोई काम करना है, कोई पोजीशन देखना है, तो उसके लिए हम Cross Staff यूज करते हैं। तो Cross Staff भी तीन टाइप का होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट Cross Staff भी तीन टाइप का होता है। पहला हो जाता है ओपन Cross Staff, ठीक है। तो ओपन Cross Staff से तो हम नाइन्टी डिग्री पे ही कोई मार्क करना होता है उसको यूज करते हैं। फ्रेंच Cross Staff होता है, इससे हम पैंतालीस डिग्री पे अगर हमें आ, कोई मार्किंग करना हो तो उसको करते हैं, ठीक है। और तीसरा हो जाता है एडजस्टेबल Cross Staff, इसको हम जो है किसी भी एंगल पे, एनी थीटा एंगल पे, ठीक है, यूज करना तो हम इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए आपको डायग्राम दिखा रहे हैं, ये ओपन Cross Staff है, ठीक है। ये केवल नाइन्टी डिग्री पे ही मार्क करने के लिए यूज होता है, ठीक है। फ्रेंच Cross Staff जो पैंतालीस डिग्री के लिए यूज होता है, ठीक है। और ये हमारा एडजस्टेबल है जो किसी भी डिग्री पे यूज होता है। एक्चुअली ये दो पार्ट में होता है, ये टॉप पोर्शन, ये बॉटम पोर्शन, ठीक है, यहाँ से सेपरेट है, ठीक है। अगला हम देख लेते हैं, ये देखिए ये ही आपका जो है लाइन रेंजर है, ठीक है। ये है ये एक्चुअली क्या होता है कि आ, या तो जैसे यहाँ पे देखिए बैंड बना हुआ है, दो दो सौ एम एम का बैंड है, जैसे दो सौ एम एम का ये भी है, दो सौ एम एम का लेंथ मतलब ये दो दो सौ एम एम का है, तो या तो वाइट ब्लैक होता है या वाइट रेड होता है, इस टाइप का बना होता है, ठीक है। तो ये बस हल्का सा आपको आइडिया देने के लिए हमने डायग्राम बना दिया। अगला इंस्ट्रूमेंट होता है ऑप्टिकल स्क्वायर, ठीक है। ऑप्टिकल स्क्वायर जो होता है इसका भी काम है जो इंस्ट्रूमेंट को सेट करने के लिए यूज करता है। एक्चुअली ये हैंड से मतलब हाथ में लेके हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। इसको हमें किसी ट्राइपॉड वगैरह पर नहीं सेट करना पड़ता है, हाथ पे लेके यूज कर लेते हैं इस इंस्ट्रूमेंट को। और ये भी राइट एंगल सेट करने के लिए ही किया जाता है, जैसे हमने Cross Staff पढ़ा था, सेम वही काम है, लेकिन Cross Staff से हमने मेजर कर लिया, ठीक है। हमें ये देखना Cross Staff से जो हमने एंगल देखा वो सही है कि नहीं, तो उसको सुपरविजन पर्पज से हम इसको ऑप्टिकल स्क्वायर यूज कर सकते हैं, ठीक है। अगला है क्लिनोमीटर। क्लिनोमीटर जो होता है एंगल मेजर करने के लिए किया जाता है। और नाइन्थ है plumb bob. Plumb bob actually इस शेप का होता है, ठीक है। यहाँ पे कोना टाइप का होगा, लेट्टू आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है। और इसको मेसन, जो मेसन होते हैं जो जोड़ैया करते हैं दीवार वगैरह का, वो भी यूज करते हैं, ठीक है। ये देखिए ऑप्टिकल स्क्वायर ये है, ठीक है। ऑप्टिकल स्क्वायर में, ठीक है, ये ऑप्टिकल स्क्वायर है। तो ऑप्टिकल स्क्वायर में जहाँ से क्वेश्चन बनता है वो पॉइंट एकदम हम देखेंगे। ऑप्टिकल स्क्वायर में दो मिरर होता है, ठीक है। एक तो होता है एच जिसको हॉरिजन मिरर बोलते हैं, एक होता है आई इसको इंडेक्स मिरर बोलते हैं, ठीक है। हॉरिजन मिरर जो होता है वो हाफ सिल्वर होता है, ठीक है। उसका कुछ पोर्शन जो, उसका हाफ पोर्शन जो है सिल्वर कलर से कलर्ड किया जाता है, ठीक है। और ये अगला जो होता है इंडेक्स ग्लास जो होता है वो फुल सिल्वर होता है, ठीक है। और ये दोनों एक दूसरे, यहाँ पे देखिए दिखाया गया, ये दोनों एक दूसरे से क्या पैंतालीस डिग्री पे फिट किए गए होते हैं, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इतना आप जान लीजिए। अगला आ जाता है टेप करेक्शन, ठीक है। तो जैसे कभी हमने टेप का टाइप पढ़ा था, मेटालिक टेप और स्टील टेप, तो ठीक है, तो उसमें करेक्शन भी होता है। करेक्शन क्यों करना पड़ता है? जैसे कि मान लीजिए कि जहाँ पे हम टेप यूज कर, टेप जो बनाया जाता है कि स्टैंडर्ड टेम्परेचर पे बनाया जाता है, ठीक है। मतलब बनाते समय उसका एक स्टैंडर्ड टेम्परेचर होता है, उस टेम्परेचर पे अगर आप मेजर करोगे तो ना टेप उतने समय बड़ा रहेगा ना उतने समय छोटा होगा। लेकिन ऐसा पॉसिबल होता नहीं है। हम कहीं पे मान लो मेजरिंग कर रहे हैं, वहाँ पे ज़्यादा कोल्ड प्लेस है, ठीक है, तो वहाँ कोल्ड प्लेस होने की वजह से यानी कि स्टैंडर्ड टेम्परेचर जो टेप बनाएगा उससे कम टेम्परेचर पे है, तो हमारा टेप कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगा, थोड़ा सा छोटा हो जाएगा, ठीक है। अगर ऐसे जगह पे कर रहे हैं जहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा स्टैंडर्ड है तो वहाँ टेप थोड़ा बढ़ जाएगा, तो एरर जनरेट हो जाता है जो हम मेजर करते हैं, उसके लिए हमें करेक्शन करना पड़ता है, ठीक है। तो पहला करेक्शन जो है वो है correction due to the standardization, ठीक है। तो करेक्शन पर चेन लेंथ, हर एक चेन लेंथ में जो करेक्शन होगा वो क्या होगा, एल डैश माइनस एल। तो एल क्या है, डिजाइन लेंथ है, जो टेप का डिजाइन लेंथ होगा। एल डैश क्या हो जाएगा, measure length of the line है, ठीक है, जो लाइन हम मेजर किए हैं उसका लेंथ है, ठीक है। तो पर चेन लेंथ इन दोनों को डिफरेंस से मिलता है, ठीक है। तो टोटल करेक्शन क्या हो जाएगा, तो जितनी बार हम चेनिंग की है, नंबर ऑफ चेनिंग, ठीक है, और पर चेन पे जो करेक्शन आएगा वो मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। एक फार्मूला इसका और है सी टोटल निकालने के लिए, टोटल करेक्शन निकालने के लिए, एल डैश यानी मेजर लेंथ अपॉन एल यानी टेप का लेंथ इंटू सी यानी ये वाली वैल्यू, ठीक है, ये सी है, ठीक है, इससे भी निकाल सकते हैं। नेक्स्ट अपना हो जाता है करेक्शन जो है, correction due to the slope, ठीक है। स्लोप का मतलब ये हो गया कि जैसे अभी हम प्लेन एरिया पे एक मान लीजिए मेजरिंग कर रहे हैं, अगर हम ऐसे जगह मेजर कर रहे हैं जैसे जैसे हम ऊपर जा रहे हैं जो है थोड़ा सा हाइट बढ़ता जा रहा है, या जैसे नीचे जा रहा है थोड़ा हाइट कम होता जा रहा है, यानी स्लोपिंग पे हम हैं, ठीक है, थीटा एंगल पे, तो वहाँ पे करेक्शन क्या होगा। जैसे कि आप ये देख लीजिए यहाँ, सॉरी, ठीक है, आप यहाँ पे ये देखिए कि ये हॉरिजॉन्टल प्लेन है, ठीक है। तो अगर हम मतलब किसी थीटा स्लोप पे इस तरह से मेजरिंग कर रहे हैं तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये पॉइंट है, ठीक है, दोनों पॉइंट के बीच मेजर करना है, तो ये हॉरिजॉन्टल में यह लेंथ है। लेकिन जब हम इसी सेम इसी पॉइंट पे ऐसे ऊपर मान लीजिए कोई यहाँ पे स्टॉप लगा दिया, मतलब या रेंजिंग रॉड लगा दिया, ठीक है, और यहाँ पे हम इस तरह से मेजर कर रहे हैं, तो आप ये देखो कि ये जो लेंथ है वो ज़्यादा आ जाएगा इसकी तुलना में, जबकि पॉइंट हम दोनों पॉइंट के बीच मेजर कर रहे हैं, लेकिन ज़्यादा क्यों आ जाएगा, क्योंकि थीटा एंगल पे मेजर कर रहा है, तो वो जो ज़्यादा हो जा रहा है वो ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है, उसी के लिए हम करेक्शन इसमें प्रोवाइड करते हैं, तो ठीक है। तो करेक्शन हम इसमें प्रोवाइड करते हैं, तो यानी कि ये जो ये अगर ये वाला लेंथ एल है, यह लेंथ एल है, तो ये भी यहाँ तक एल ही होना चाहिए, तो वो एल यहाँ तक है, तो यही इतना एक्स्ट्रा वैल्यू हो जाता है यहाँ पे स्लोप की, ये वैल्यू हमें निकालना होता है, ठीक है। तो इस वैल्यू को हम निकाल रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए एल डैश जो क्या है, L dash measure length at the slope है, ठीक है, और एल क्या है, एक्चुअल हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, ठीक है, ये स्लोप पे जो मेजर लेंथ किया गया, ये हॉरिजॉन्टल पे जो मेजर किया गया, ठीक है। तो स्लोप करेक्शन जो होगा वो जो ये वाली वैल्यू है स्लोप करेक्शन, ठीक है, ये वाली वैल्यू यहाँ से निकाला गया, वो L dash minus under root L dash का स्क्वायर, सॉरी, ठीक है, एल डैश का स्क्वायर, ठीक है, और एच का स्क्वायर, ये हमारा एच है, ठीक है, जो ये स्लोप वाला डिस्टेंस है, ठीक है। तो यहाँ से निकालेंगे तो ये वैल्यू एक्चुअली यहाँ पे निकाला गया, वो आप डायग्राम देख के यहाँ पे देखोगे आपको तुरंत आइडिया लग जाएगा, ठीक है, ठीक। या हम यहाँ पे एक फार्मूला है, ठीक है, slope H square upon two L, ठीक है, इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक्चुअली ये जो वैल्यू होता है, ये जो स्लोप की वैल्यू है, ये जो वैल्यू है या ये वैल्यू जो हम निकाल रहे हैं, ठीक है, एग्जाम में पूछ लेता है कि एडिटिव है सब्सट्रैक्टिव है, ठीक है, यानी कि करेक्शन की वैल्यू है ना। तो एक चीज़ आपको ये बता दें बाकी पहले ये जानिए कि जो एरर है, अगर एरर पॉजिटिव है, ठीक है, तो उस पॉइंट के लिए करेक्शन जो हो जाएगा वो निगेटिव हो जाएगा, ठीक है। अब एरर कैसे हम जानते हैं पॉजिटिव और निगेटिव, वो देख लेते हैं, ठीक है। मान लीजिए हम कोई लाइन मेजर कर रहे हैं टेप से, ठीक है, कोई लाइन हम मेजर कर रहे हैं टेप से, ठीक है। ये मान लीजिए ये लाइन है, पहला पॉइंट दूसरा पॉइंट, इस पॉइंट को हम टेप से मेजर कर रहे हैं। जब हम टेप से मेजर कर रहे हैं, ठीक है, तो अगर टेप मान लीजिए भैया टेम्परेचर मान लीजिए जहाँ पे मेजर का वहाँ टेम्परेचर कम है, यानी कि टेप थोड़ा सा क्या होगा, सिकुड़ जाएगा, ठीक है। तो सिकुड़ जाएगा तो उस समय जब हम इस लाइन को मेजर करेंगे तो उस टेप से मेजर करने के बाद जो लाइन की रीडिंग, जो टेप की रीडिंग आ जाएगी वो ज़्यादा आ जाएगी, ठीक है। तो टेप की रीडिंग ज़्यादा क्यों आ जाएगी, जैसे कि मान लीजिए हमारा ये लाइन है और ये हमारा टेप है, ठीक है। जब टेप है तो जो ठंड कोल्ड प्लेस पे ये टेप सिकुड़ जाएगा, ठीक है, तो ये जीरो टू मान लीजिए टेन है, ठीक है, तो टेप सिकुड़ जाएगा। जब टेप सिकुड़ जाएगा तो ये इसी लेंथ को जब हम इस टेप से मेजर करेंगे ना, तो ये अगर एक्चुअली दस मीटर है तो जब टेप कॉन्टेक्ट कर गया तो ये कुछ ना कुछ दस मीटर से ज़्यादा वैल्यू आएगा, ठीक है। यानी कि जो हमारा एक्चुअल लेंथ था उससे ज़्यादा वैल्यू आ गया, तो जब वैल्यू ज़्यादा मेजर हो जाएगा तो एरर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। तो हमें पता चलेगा एरर पॉजिटिव है तो करेक्शन इसका निगेटिव हो जाएगा, उसका उल्टा हो जाता है, ठीक है। तो इस केस में ऐसा ही कुछ होता है। इस केस में क्या होता है कि स्लोप पे मेजर करने की वजह से एक्चुअल लेंथ तो एल है, ठीक है, लेकिन जब इसी दो पॉइंट को जो हम स्लोप पे मेजर करते हैं तो लेंथ एल आता है, लेकिन जब इसे हम स्लोप पे मेजर करते हैं तो एल से ज़्यादा आ जाता है, ठीक है। यानी कि क्या मेजरिंग हम कर रहे हैं तो लेंथ ज़्यादा आ जा रहा है, तो हमने क्या होता है जब लेंथ ज़्यादा आ जाएगी एरर पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है, तो करेक्शन इसका उल्टा हो जाएगा निगेटिव, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे ही हो रहा है, आप यहाँ पे देख रहे हैं कि अगर हम इसी पॉइंट वन है और ये पॉइंट टू, इन दोनों को भी मेजर कर रहे हैं हॉरिजॉन्टल पे तो लेंथ एल आता है, लेकिन जब उसे किसी स्लोप पे करते हैं तो ये एक एल डैश वैल्यू आता है जो कि एल डैश जो एल से ज़्यादा हो हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि मेजर लेंथ ज़्यादा आ गया तो एरर पॉजिटिव, तो करेक्शन क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा, ठीक है। इसलिए ये सब्सट्रैक्टिव है स्लोप का वैल्यू। अगला आ जाता है correction due to the alignment. Alignment का मतलब वही है, किसी अलाइनमेंट किसी एंगल थीटा पे हम कर रहे हैं तो सेम एज it is जैसे प्रीवियस वाला केस है, सेम वही चीज़ हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हो जाता है four correction due to the temperature. Temperature की वजह से करेक्शन, वही हमने बताया कि टेम्परेचर अगर ज़्यादा स्टैंडर्ड से तो टेप बढ़ जाएगा, टेम्परेचर अगर स्टैंडर्ड से कम है तो टेप छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पे देखिए ये वैल्यू है, ये एक्चुअली लिखा क्या है, ये ये जो फार्मूला लिखा है वो प्लस माइनस एल अल्फा, ये एल लिखा हुआ capital L into alpha into bracket में T M minus T naught, ठीक है। टी एम क्या है, temperature at the time of the measurement, जब हम जिस टाइम पे जहाँ जिस एरिया मेजरमेंट कर रहे हैं वहाँ पे करंट टाइम में जो टेम्परेचर है इन्वायरमेंट का, ठीक है, और टी not जो है जिस टेम्परेचर पे टेप बनाया गया है, ठीक है। तो इसमें ये दिल्ली अभी इस फार्मूले से आपको खुद ही पता चल रहा होगा, अगर टी एम की वैल्यू टी एम की वैल्यू टी not से ज़्यादा हो जाएगा तो ओवरऑल ये वैल्यू ज़्यादा आएगा, ठीक है, तो ज़्यादा आएगा, इसका मतलब क्या है, ओवरऑल करेक्शन की वैल्यू ज़्यादा आ रहा है, तो करेक्शन की वैल्यू जब ज़्यादा आ रहा यानी कि मतलब क्या है, लेंथ ऑफ टेप क्या हो गया, इंक्रीज कर गया। क्यों? क्योंकि टेम्परेचर ज़्यादा है टी एम टी स्टैंडर्ड से, तो लेंथ इंक्रीज कर गया। तो जब लेंथ इंक्रीज कर जाएगा तो उसे जब टेप का लेंथ, या एक चीज़ आप और आप याद रखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर टेप का लेंथ बढ़ जाएगा, टेम्परेचर ऐसा है कि टेप का लेंथ बढ़ गया है, तो जब टेप का लेंथ बढ़ जाएगा तो जब हम किसी लाइन को मेजर करेंगे उससे, तो वो जो मेजरिंग वैल्यू आ जाएगा ना, वो एक्चुअल से एक्चुअली कम आता है, ठीक है। अगर टेप का लेंथ बढ़ गया यानी इंक्रीज हो गया, तो जो हम लाइन मेजर करेंगे वो लेंथ जो है क्या आ जाएगा, वो कम आएगा, लेस वैल्यू आएगा, ठीक है। ये दो पॉइंट याद रखिए। और जब टेप जो कॉन्टेक्ट हो जाएगा या छोटा हो जाएगा, तो जो लेंथ हम मेजर करेंगे उसकी वैल्यू क्या आ जाएगा, लार्ज आएगा, ठीक है, उसकी वैल्यू लार्ज आएगा। ये दो पॉइंट आप एकदम कॉपी में अपने नोट कर लीजिए। जब टेप का लेंथ बढ़ जाएगा, ठीक है, टेप का लेंथ अगर टेम्परेचर स्टैंडर्ड से ज़्यादा हो जाएगा, टेप का लेंथ बढ़ जाएगा, तो टेप का लेंथ बढ़ जाएगा तो जिस लाइन को हम मेजर करें उस लाइन की जो वैल्यू है वो एक्चुअल से कम नापी जाएगी, ठीक है। तो और जब अगर टेप छोटा हो जाएगा तो जिस लाइन को हम मेजर कर रहे हैं उस लाइन का जो मेजरिंग वैल्यू जो है एक्चुअल से ज़्यादा आ जाएगा। ये दो पॉइंट एकदम याद रखिए। अब आगे याद रखिए, जब टेप का लेंथ बढ़ जाएगा, ठीक है, टेप का लेंथ जब बढ़ जाएगा तो जो मेजरिंग वैल्यू होगी वो कम आएगी, यानी कि क्या है, एरर, मेजरिंग वैल्यू अभी हमने बताया ना, मेजरिंग वैल्यू कम आ रही है, यानी एरर क्या है, निगेटिव हो जाएगा, तो करेक्शन क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। अगर टी एम की वैल्यू टी not से कम है, ठीक है, तो उसका उल्टा हो जाएगा। उल्टा का मतलब क्या, टेप छोटा हो जाएगा, तो जब हम वैल्यू मेजर करेंगे वो वैल्यू क्या आ जाएगा, ज़्यादा आ जाएगा, तो वैल्यू जब ज़्यादा आ जाएगा तो एरर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, और करेक्शन क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा, ठीक है, इसको याद रखिए। अगला है, सॉरी, अगला है करेक्शन ड्यू टू पुल, ठीक है, पुल की वजह से, मतलब पुल का मतलब ये टेप है, सॉरी, ठीक है, पुल का मतलब ये हो गया कि जैसे ये टेप है तो एक बंदा इधर पकड़ा हुआ है, एक बंदा इधर पकड़ा हुआ है, ठीक है, दो लोग हैं पकड़ते हैं, ठीक है। तो ये हमारा आ, जो है पुल करेक्शन है, ठीक है। पुल करेक्शन में वही है कि दोनों तरफ एक बंदा, हमारा टेप है तो एक बंदा यहाँ पे पकड़ा, दूसरा बंदा यहाँ पकड़ा, तो कुछ ना कुछ खिंचाव होता है, ठीक है, उसकी वजह से कर, टेप क्या क्या है, लेंथ बढ़ता है, तो उसकी वजह से हमें करेक्शन प्रोवाइड करता है। वो क्या है, P M minus P naught into L upon A S upon E S, ठीक है। तो पी एम क्या है, pull at the time of the measurement, ठीक है, और पी not क्या है, स्टैंडर्ड, जिस पुल पे, जिस खिंचाव पे, ठीक है, हमारा टेप बनाया गया है, ठीक है। और एल क्या है, लेंथ ऑफ the tape है, ठीक है। यहाँ पे ई एस क्या है, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, ठीक है, जिस मटेरियल को यूज किया गया है, और ये क्रॉस सेक्शन है उस टेप का, ठीक है, तो ये हो गया। अगला हो जाता है सैग करेक्शन, ठीक है। सैग करेक्शन क्या होता है, ठीक है, सैग करेक्शन के लिए जो फार्मूला है W square L cube twenty four इंटू पी एम, यही पी एम है, ठीक है, पी एम का स्क्वायर, ठीक है। ये वैल्यू आप देखिए सब्सट्रैक्टिव है, ठीक है। हमने पिछला जो एक करेक्शन पढ़ा था वो देखिए, वो भी क्या था, सब्सट्रैक्टिव था, ये भी क्या सब्सट्रैक्टिव है। सब्सट्रैक्टिव का मतलब निगेटिव वैल्यू, यानी अगर हम बोले सैग करेक्शन तो सैग करेक्शन क्या है, एक निगेटिव वैल्यू है, ठीक है। ऐसा क्यों है, ठीक है, हमने पहले समझाया, फिर एक बार और बता देते हैं इसमें भी। ऐसा इसलिए जैसे कि हमारा टेप है, ठीक है, ये पूरा टेप का लेंथ है, ठीक है। तो जब हम ज़्यादा लेंथ पे मेजर करते हैं तो टेप तो एकदम स्ट्रेट नहीं रहता है ना, मतलब चूँकि कोई एकदम सिंगल पीस में रहता नहीं है, इसमें लिंक से बने होते हैं, या टेप भी होता तो लेंथ ज़्यादा हो तो सेल्फ वेट की वजह से इस टेप का सेल्फ वेट होगा। तो मान लीजिए एक बंदा यहाँ पकड़ा, एक बंदा यहाँ पे पकड़ा, तो टेप थोड़ा सा इस तरह सैग हो जाता है, ठीक है, वो होना ही होना है चूँकि सेल्फ वेट होता है इसका टेप का। तो सैग होने से क्या होगा, पहले ये स्ट्रेट था, अगर इस दो पॉइंट के बीच हमें मेजर करना है और ये पहले स्टेप स्ट्रेट था, जब स्ट्रेट था तो वैल्यू क्या आएगी, कम आए, जो मेजरिंग वैल्यू क्या होगा, रीडिंग कम आएगा। लेकिन अगर टेप इस तरह सैग कर जाएगा तो इसी इतने ही डिस्टेंस की मेजरिंग वैल्यू जो है ज़्यादा आ जाएगी। तो हमने क्या बोला कि जब मेजरिंग वैल्यू ज़्यादा आ जाएगा तो एरर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, और करेक्शन क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा, यानी सब्ट्रैक्टिव हो जाएगा। तो इसलिए ये करेक्शन क्या होता है, सैगिंग सब्ट्रैक्टिव होता है, ठीक है। अगला है limiting length of the offset, ठीक है। Offset हम एक्चुअली जो लेते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि हम इस तरह से मेजर, ये लाइन हमारा लाइन ऑफ सर्वे है, ठीक है, इस डायरेक्शन में मेजर कर रहे हैं, ठीक है। तो Offset का मतलब क्या होता है कि अगर इस लाइन के लेफ्ट या राइट, मतलब चाहे इधर चाहे इधर नब्बे डिग्री पे अगर हम कोई पोजीशन, कोई पॉइंट मार्क कर रहे हैं, ठीक है, तो उसी को हम Offset बोलते हैं, ठीक है। तो तो Offset जो हम यहाँ पे लेंगे तो उसमें देखें limiting length of the offset क्या होता है, मतलब उससे ज़्यादा लेंथ हम नहीं कर सकते हैं। देखिए effective effect of the error in laying out the direction only, ठीक है। अगर हम Offset, जो हम Offset ले रहे हैं, हम बता रहे हैं लाइन के चाहे लेफ्ट चाहे राइट में नाइन्टी डिग्री पे जो Offset लेते हैं, ठीक है, तो वो या किसी भी एंगल पे जो हम Offset लेते हैं, ठीक है, तो वो इसमें दो केस में लिया जाता है। एक तो ये उस केस में जब हम केवल डायरेक्शन, ठीक है, केवल जो हम इफेक्ट, जो इफेक्ट ऑफ एरर है, ठीक है, जब हम Offset को ले रहे हैं तो जो एरर होता है, तो अगर उस इफेक्ट, जो एरर का इफेक्ट है वो हम केवल डायरेक्शन की वजह से, यानी इस थीटा के एंगल मानी इस एंगल पे उसकी वजह से ले रहे हैं, तो वो उसके लिए फार्मूला हो जाएगा एल इक्वल टू एस, ठीक है, एस अपॉन साइन थीटा, ठीक है। उसी को अगर हम फोर्टी के ऊपर ले जाएंगे तो ये वैल्यू भी हो जाएगा, ये यहाँ पे point zero two five S in upon sine theta, ठीक है। एल क्या है, limiting length of the offset है, और एस क्या है, स्केल है, ठीक है। एस जो यहाँ पे रखा गया वो स्केल है, मतलब कि अगर मान लीजिए कि वन सेंटीमीटर इक्वल टू चालीस मीटर है, ठीक है, तो यानी कि एस की वैल्यू क्या हो जाएगा यहाँ पे चालीस हो जाएगा, ठीक है।
अगला आप देख लीजिए, अगला हो जाता है combine error in the length and direction. पहले वाले में क्या था, केवल हम डायरेक्शन ले रहे थे, ठीक है। अगर हम लेंथ, ठीक है, और डायरेक्शन दोनों को इंक्लूड कर रहे हैं तो एरर क्या हो जाएगा, ठीक है, लिमिटिंग लेंथ, मतलब उस केस में लिमिटिंग लेंथ क्या होगा, वो एल इक्वल टू हो जाएगा वन अपॉन साइन थीटा, ठीक है, under root S by forty का whole square minus x square. तो एक्स स्क्वायर क्या है, error in the length measure, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक्स के वैल्यू डायग्राम में दिखाया गया, जब हम लेंथ को मेजर कर रहे हैं तो उस लेंथ में जो एरर होता है उसे एस लेते हैं, और एस सिंपल स्मॉल जो क्या है वही स्केल है, ठीक है। एक नोट पॉइंट है, नोट पॉइंट ये कि maximum allowable length of the error on drawing, ठीक है। ड्राइंग पे जो मैक्सिमम अलाउबल लेंथ, मतलब लेंथ में जो ड्राइंग पे एरर होता है वो मैक्सिमम अलाउबल हम ये मानते हैं कि point zero point zero two five centimetre से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये ऑब्जेक्टिव बन जाता है। अगला आ जाता है एरर इन the चेनिंग, ठीक है। चेनिंग जब हम करते हैं तो उसमें कौन कौन सा एरर होता है, तो चेनिंग में तो जो हम एरर करते हैं एक इंस्ट्रूमेंटल एरर होता है, ठीक है। इंस्ट्रूमेंटल एरर का मतलब जो हम इंस्ट्रूमेंट खुद ही यूज कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए चेन ही यूज कर रहे हैं, तो चेन जैसे नेचर में हीट नेचर या कोल्ड नेचर की वजह से बड़ा छोटा हो जाता है, तो एक तो उसकी वजह से एरर होगा, तो इसे इंस्ट्रूमेंटल एरर बोलते हैं, ठीक है। नेचुरल एरर, नेचुरल एरर का मतलब क्या होता है, यही जैसे मान लीजिए हम ऐसे प्लेस पे मेजरिंग कर रहे हैं जहाँ पे ठंडक का प्लेस है और ओस बहुत ज़्यादा पड़ा है, क्लियर विजिबिलिटी नहीं है, तो उसकी वजह से आ जाता है। अगला जाता है पर्सनल एरर, मतलब जो एम्प्लॉय जो बंदा मेजरिंग कर रहा है उससे कोई एरर हो गया, कोई गलती हो गया, ठीक है। तो पर्सनल एरर को भी, भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया, ठीक है। एक तो होता है कंपनसेटिंग एरर, एक होता है क्यूमुलेटिव एरर। कंपनसेटिव एरर का मतलब क्या होता है कि मान लीजिए हम मेजरिंग कर रहे हैं तो ये पहला टेप मेजरिंग किया, फिर दोबारा टेप रखा, इतना मेजरिंग किया, फिर दोबारा किया, ठीक है। तो कंप्लीट मतलब अगर इधर इस साइड में मान लीजिए कि स्टार्टिंग में जो है वैल्यू ज़्यादा मेजर हो गई, ठीक है, तो एंड में अपने आप उतनी वैल्यू कम मेजर हो जा रही है, ठीक है। इसी तरह हर टेप में हो रहा है, तो उससे क्या होता है, उससे कोई ओवरऑल जब टोटल मेजरिंग कर लेते हैं तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि यहीं पे कंपनसेट हो जा रहा है, ठीक है। लेकिन ये क्यूमुलेटिव होता है, ये डेंजरस होता है, ठीक है। क्यूमुलेटिव में क्या होता है कि पहले टेप मान लीजिए तीन बार हमने टेपिंग किया या तीन बार चेनिंग किया, ठीक है, तो यहाँ पे कुछ एरर हुआ, ठीक है, तो वो जब हमें दूसरा वाला करेंगे तो ये वाला जो एरर है इसी में ऐड हो जाएगा, फिर तीसरा करेंगे तो ये ऐड हो, उससे बहुत ज़्यादा ब्लंडर हो जाता है, ठीक है। तो क्यूमुलेटिव जो है सही नहीं है, ठीक है। तो कंपनसेटिव एरर जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है अंडर रूट एल, ठीक है। और क्यूमुलेटिव एरर जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है एल के केवल, ठीक है। और यहाँ पे एल क्या है, लेंथ ऑफ the chain है, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, जो चेनिंग में यूज होता है, ठीक है। तो पहला क्या है, Base line, ठीक है, पहला है Base line, ठीक है। तो Base line क्या होता है, Base line एक पॉइंट के लिए, Base line में दो पॉइंट है, एकदम याद रखिएगा। तो Base line जो होता है वो लॉन्गेस्ट लाइन होता है, जिस एरिया का हम चेनिंग करते हैं उस एरिया में सबसे लॉन्गेस्ट लाइन होता है वो Base line होता है, ठीक है।
और दूसरी चीज़ ये होता है किसी अदर लाइन का डायरेक्शन जो हम फिक्स करते हैं वो Base line के रेस्पेक्ट में करते हैं। जैसे हमारा ये मान लीजिए पूरा एरिया है, ठीक है, तो इस एरिया में अगर इस तरह से लाइन खींचो, इस तरह से लाइन खींचो, तो इसमें जो लॉन्गेस्ट सबसे लाइन होगा, मान लीजिए ये लाइन सबसे लॉन्गेस्ट, वही Base line होगा, ठीक है। और जो अदर लाइन हम सेट करेंगे ना, इसी लाइन के रेस्पेक्ट में हम अदर लाइन सेट करते हैं, जो डायरेक्शन अदर लाइन का हम फिक्स करते हैं वो Base line के रेस्पेक्ट में। तो ये दो पॉइंट इंपॉर्टेंट, यहाँ से आपके क्वेश्चन हो जाएंगे, बाकी आप डेफिनेशन में और देख लीजिएगा, ठीक है। अगला हो जाता है हमारा Check line, ठीक है। Check line क्या होता है, Check line का बेसिकली आप नाम से ही पता चल रहा होगा, Check line का यूज हम करते हैं एक्यूरेसी चेक करने के लिए, ठीक है। पॉइंट जो फिक्स है उसको चेक करने के लिए कि लोग सही पोजीशन में फिक्स है क्या है, ठीक है। A line joining the point joining the apex of the triangle to same fix on the opposite side, ठीक है। तो मतलब एक अलग थोड़ा डेफिनेशन है, ये भी कर सकते हैं। कभी कभी एग्जाम में ऐसा डेफिनेशन दे देगा तो उसमें ऑप्शन में दे दिया Check line Base line, तो आपको बताना, जैसे कि मतलब ये ट्रायंगल है, ठीक है, तो ये अपेक्स है इसका, तो इसके अपोजिट में क्या है, ये वाला लाइन है, तो इसके सामने ये वाला जो पॉइंट है वही करा कि यहाँ से इसको जोड़ने के लिए जो लाइन हम यूज करते हैं, जैसे अभी ये लाइन जो हो जाएगा वो Check line हो जाएगा, ठीक है। तो वो चीज़ बोल रहा। तो एक चीज़ तो ये भी होता है, दूसरा एक और होता है check line is measure to check the accuracy of the framework. तो दोनों पॉइंट आपको पता होना चाहिए इसमें, ठीक है। अगला हो जाता है Tie Line, ठीक है। ये देखिए Tie Line है, Tie Line का ये line joining the some fix point, ठीक है, on the main survey line, ठीक है। जो हमारा मेन सर्वे लाइन है यानी कि Base line जो हमारा है, ठीक है, उस लाइन पे जो है कोई पॉइंट फिक्स करने के लिए जो हम यूज करते हैं वो हम Tie Line यूज करते हैं, ठीक है। ये tie line is usually to fulfil dual purpose, दो काम होता है। पहला क्या होता है, check line the accuracy of the framework, ठीक है। एक तो होता है जो फ्रेमवर्क हो रहा है उसकी एक्यूरेसी मेजर कर देता है, ठीक है। Tie Line जो होता है Check line की तरह भी वर्क करता है, ठीक है। दूसरा क्या होता है, locating the interior detail which are far away from the main survey line. मतलब ये है जैसे हमारा मेन सर्वे लाइन है, ठीक है, तो मेन सर्वे लाइन से अगर यहाँ पे कोई पॉइंट है, ठीक है, यहाँ पे कोई पॉइंट है, तो इस पॉइंट का जो डिटेल है वो यहाँ से मेजर करने के लिए या बताने के लिए भी Tie Line का यूज होता है, ठीक है। तो इंटरनल डिटेल मतलब वही बोला गया, इस पॉइंट का जो डिटेल हम इसी के रेस्पेक्ट में बताते हैं। दूसरा चीज़ क्या होता है कि अगर इसी पॉइंट का हमें एक्यूरेसी भी देखना है तो भी एज ए एक्यूरेसी भी यूज हो जाता है, ठीक है। तो ये दोनों पॉइंट है। अगला हो जाता है हमारा Offset, ठीक है। Offset अभी हमने देखा कि Offset वही है, हमारी ये सर्वे लाइन है, इसके लेफ्ट या राइट, ठीक है, मान लीजिए कोई पॉइंट है या कोई पोजीशन हमें बताना है या कोई पॉइंट मार्क करना है, ठीक है, ये ध्यान रखिए ये लाइन है, अगर इसके लेफ्ट या राइट कोई पॉइंट मार्क करना है, ठीक है, तो उसके लिए हमें Offset का यूज करना पड़ता है, ठीक है। तो Offset का मतलब एक डिफाइन किया गया कि ये लॉन्गेस्ट Offset है या लॉन्ग Offset है या शॉर्ट Offset है। अगर Offset का जो लेंथ है वो पंद्रह मीटर, यानी कि ये जो यहाँ पे जो वैल्यू लेंगे वो पंद्रह मीटर है से ज़्यादा है तो वो लॉन्ग Offset हो जाएगा, लेकिन पंद्रह मीटर से कम तो वो क्या होगा, शॉर्ट Offset हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये टेप का जो टॉपिक था वो पूरा कवर हो गया, ठीक है। इसमें मतलब इतना आप कर लोगे ना तो अट्ठानवे परसेंट क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव में जो बनते हैं वो हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। एक दो परसेंट तो क्वेश्चन भी पता नहीं कहाँ कहाँ से पूछ लिए जाते हैं, तो उसकी श्योरिटी नहीं लिया जा सकता, लेकिन अट्ठानवे परसेंट क्वेश्चन आपको यहाँ से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। बाकी इसको आप देख लीजिए और उसके बाद नोट्स अपना ज़रूर बनाइए। नोट्स आप बनाओगे तभी रिवीजन आपका जल्दी से हो पाएगा और बढ़िया से हो पाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अगर कोई आपको प्रॉब्लम होता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिए, ठीक है। और सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए, ठीक है। तो आप यूट्यूब पर तो सब लोग चलाते हैं, ठीक है। तो यूट्यूब में एक सब्सक्राइब जहाँ करते हैं वहीं पे एक बेल आइकन बना होता है, ठीक है। अगर उसको आप सब्सक्राइब कर लोगे मेरा चैनल और उस बेल आइकन क्लिक कर दोगे तो उससे क्या होगा, मेरा कोई भी नया वीडियो आएगा आपको तुरंत पता चल जाएगा, ठीक है। तो दो लेसन कवर हो चुका है, वैसे अभी पूरा दस लेसन है, दस लेसन पूरा सर्वे हम खत्म कर देंगे, ठीक है। तो इससे आपको क्या होगा कि आप जो है हार्डली जो है तीन चार घंटे में जो है आप अपना पूरा सर्वेइंग अच्छे से कवर कर लोगे और अट्ठानवे परसेंट क्वेश्चन निकल जाएगा। Okay, thank you, bye.